Tameel Irshad का मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। नाज़रीन, दुनिया में बहुत सारे लोग काफ़ी कुछ करना चाहते हैं, जिसके लिए किसी को एजुकेशन और सबसे बड़ी चीज़ है कि इंसान मेंटली और फिज़िकली फ़िट होना चाहिए, तब वो जाके कुछ कर सकता है। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है Amir Hussain Lone साहब। आमिर हुसैन को कौन नहीं जानता है। 2016 से ये सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। बिना बाजू के ये क्रिकेट खेलते हैं। क्रिकेट एक ऐसा गेम है जिसके लिए इंसान को फिज़िकली फ़िट होना चाहिए, लेकिन आप इनकी डेडिकेशन देखें, आप इनकी लगन देखें, इनकी कमिटमेंट देखें कि बिना बाजू के ये क्रिकेट खेलते हैं और साबित किया इन्होंने कि अगर इंसान में डेडिकेशन होगी, अगर इंसान में लगन होगी तो वो आसमान छू सकता है। मज़ीद आमिर हुसैन से बात करते हैं और इनसे इनकी जर्नी के बारे में जानते हैं। सबसे पहले Tameel Irshad में मैं आपका खैर मकदम करती हूँ। आमिर, अ, मैं जानना चाहूँगी कि कहाँ से हैं आप, ये सफ़र आपने कैसे शुरू किया?
आ, पहले मैं thank you कहना चाहता हूँ R N S group of college, जिन्होंने जो मैं एक ब्रांड एम्बेसडर के उन्होंने घोषित किया हमें और मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि वहाँ मुझे ये पता चला जब मैं R N S group of college में गया और मुझे इनवाइट किया वहाँ, तो जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ मैंने आ, ऐसा लगा कि मैं कश्मीर में हूँ और वहाँ जितना भी आ, मतलब स्टाफ है वहाँ और वो सभी जो है कश्मीरी है। और वहाँ और भी मुझे एक पॉइंट याद आया कि वहाँ जितने भी बच्चे हैं, मतलब गर्ल्स है बॉयज़ है, वो सबसे ज़्यादा अगर तादाद है कहीं और वो R N S group of college में है कश्मीरी की, और वो देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैंने फिर जो हमारे चेयरमैन साहब हैं, मैंने उसको सर एग्री किया, एग्री, और मैंने कहा ठीक है सर, हम एज ब्रांड एम्बेसडर, और उन्होंने फिर कोशिश किया और मुझे बहुत अच्छा लगा।
कितना चैलेंजिंग रहा ये आपके लिए, क्योंकि कश्मीर में ऐसे खेलना वगैरह कितना चैलेंजिंग रहा ये, और क्या अभी भी आप चैलेंज फेस कर रहे हैं?
आ, देखो मैम, क्या है कि ज़िंदगी एक, ये तो हम हमें कल का तो मालूम नहीं होता है कि कल क्या होने वाला है, लेकिन उस चीज़ को हम ये कर मान के चलते हैं कि इंशाअल्लाह अच्छा ही हो।
जी।
लेकिन ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात उठाने पड़े, जैसे कि मैं आठ साल का था और आठ साल की उम्र में मुझे एक्सीडेंट हुआ सोमल में। लेकिन जब एक्सीडेंट के बाद घर वापस आए तो बहुत सारे लोगों ने कहा मेरे माता पिता को कि अब ये किसी काम का लायक नहीं रहा है और अब इसको मर जहर दे कर मार देना चाहिए, क्योंकि अब इसके पास हाथ नहीं है, क्या करेगा, और ये आपके ऊपर बोझ है। लेकिन मुझे दुख होता था, बहुत दुख होता था, लेकिन ये ज़िंदगी थी और ये ऊपर वाले की मतलब ऊपर वाले की मर्ज़ी से एक इम्तिहान था। और मेरा जो सपना था कि मैं क्रिकेटर बनूं, अपने देश के लिए रिप्रेजेंट करूं, लेकिन एक्सीडेंट के बाद बिल्कुल ही सपना टूट गया।
हम्म, उसके बाद कैसे फिर आपने कोप अप किया कि नहीं मुझे क्रिकेट खेलना ही खेलना है?
जहाँ जहाँ भी मैं गया वहाँ मुझे बस यही कहा गया कि आपके पास तो हाथ ही नहीं, आप नहीं कर सकते हैं। जहाँ कोच के पास मैं गया और वहाँ से भी यही कहा गया ना आपके पास तो हाथ ही नहीं है, ये इसमें हाथ लगते हैं, ये हाथों का कमाल है, आप कोई गेम खेलो। लेकिन ये था कि ख्वाब था कि एक दिन मैं सचिन सर की तरह क्रिकेटर बनूँ। लेकिन फिर ये आया कि जब ठोकरें खाने पड़ी, लेकिन बाद में कुछ ऐसा वाक़ा हुआ, एक सुराग के बीच में से मैं आ, सचिन सर को देख रहा था और फिर वहाँ से मेरी जो अपने जो फैशन है, अपने जो जो ख्वाब थे, मेरे जहन में आया कि मैं अपने आप को डेवलप करूँ ये क्रिकेट। लेकिन ये था कि कैसे करूँ, और उसमें मेरी दादी जी ने हौसला दिया, क्योंकि दादी जी ने, जब मैंने दादी जी को कहा दादी जी आप मैं बॉलिंग कीजिए, तो दा दादी जी के चेहरे पर मुस्कान आई, हल्की सी मुस्कान आई, क्योंकि वो मुस्कान जो है ना आज भी मुझे याद है। और मैंने बिलचा इसमें नेक और शोल्डर के दरमियान पकड़ा और जहाँ दादी जी गेंद बॉलिंग करती थी मैं वहीं जाता था खेलने के लिए। लेकिन तकलीफ़ बहुत हो जाती थी, क्योंकि एक दफ़ा ऐसा था कि जब मैं हाथ से पकड़ता था बल्ला, लेकिन फिर ऐसा भी टाइम आया जब हम हाथ नहीं थे और फिर नेक और शोल्डर के दरमियान बल्ला पकड़ना और सारी टेक्निक सीखना, लेदर को खेलना, ये मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैंने ऊपर वाले की मर्ज़ी से कामयाबी ऊपर वाले की मर्ज़ी से कामयाबी मिली। और फिर उसके बाद जो है गेंदबाजी मैंने सीखी और इसमें ये था कि मैं किसी के ऊपर डिपेंड ना रहूं और जो भी काम करूं वो मैं खुद करूं। और फिर उसके बाद मैंने पैर से गेंदबाजी सीखी और उसके बाद सारा कुछ आपने देखा होगा क्रिकेट में। फिर मैं 2013 में आज J&K para cricket team में एज मैं कैप्टन आया और क्योंकि फिर दिल्ली में खेला, हालांकि हर जगह मैंने खेला क्रिकेट और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट भी मैंने खेला, बांग्लादेश में भी मैंने खेला और मुझे बहुत अच्छा लगा कि बहुत प्यार मुझे मिला हर जगह जहाँ जहाँ भी मैं गया। और ये किसी को मालूम नहीं था कि एक एक भी ऐसा आदमी है जिसके पास हाथ नहीं है और क्रिकेट खेलता है, ये यकीन ही नहीं हो रहा है। लेकिन जब लोग देखते हैं और फिर बहुत प्यार करते हैं।
देखिए, आपने कहा कि आपके जो रिलेटिव्स है, नेबर है, वो कह रहे थे कि आपके घर वालों को कि ये आप पे बोझ है वगैरह। उस टाइम पे मैं जानना चाहूँगी कि आपके पेरेंट्स का कितना सपोर्ट रहा फिर आपके लिए?
आ, दादी जी का दादी जी का बहुत रहा है और दादी ने हमेशा जो है मुझे हौसला दिया और ख़ासकर जो मेरी माता पिता है, मैं स्पेशली उनके थैंक यू कहना। और जो दादी जी है, और दादी ने मुझे सबसे ज़्यादा अगर किसी ने सपोर्ट किया वो दादी जी ने, और अल्लाह ताला उसको जन्नत फ़िरदौस अता करे। वो आज इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उसके जो यादें हैं, उसके जो ख्वाब, वो आज भी हमारे दिल में हैं।
अब कैसा लग रहा है आपको कि अब चूँकि हम देख रहे हैं कि सचिन तेंदुलकर भी आपको फॉलो कर रहे हैं, हम धोनी की बात करें वो भी अब आपको फॉलो करते हैं। 2016 से आप सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं, लोग भी आपको देख रहे हैं, क्या बूस्ट मिल रहा है आपको?
अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि मैं आपको बता दूं, क्योंकि बाहर के लोग जो है वो बहुत इस चीज़ को मानते हैं कि ये आप कैसे करते हैं, लेकिन मैं स्पेशली थैंक यू कहना चाहूँ सचिन सर का, और जिसमें कि हमारे गौतम अडानी सर का ख़ासकर, और फिर मेरा जो फ्रेंड है अंकित सर, और अंकित सर के भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा कहना चाहता हूँ, और सभी को जिन्होंने मुझे आ, मतलब कि एक वो मकाम आ, दिया है जो मुझे अपने जहन में भी सोचा नहीं था कि एक दिन ऐसा आएगा कि Sachin Tendulkar sir god of cricket कहा जाता है सचिन सर को, वो मेरी जर्सी पहनेगा। और इससे बड़ी मेरे बहुत खुशी की हमारे एजाज़ की बात है कि मुझे एक मौका मिला, क्योंकि सचिन सर ने वादा किया था कि मुझे भी एक मौका मिलना चाहिए कि मैं आमिर की जर्सी पहनूं, और आईएसपीएल में आपने देखा ही होगा कि सचिन सर ने मेरी जर्सी पहनी, और मेरी जो मेरे जो बदन पर जर्सी थी वो सचिन सर की थी।
जी आमिर, एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा कि आप, मैं चाहती हूँ आप हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए एक मैसेज दें, खासकर हमारे यूथ के लिए।
आ, बस ये कहना था कि ज़िंदगी में कभी भी हार मत मानना, और आने वाला जो दिन होता है वो नया होता है।